जादु गर्मल तुर्याजीव का प्रणाम सीखार करें ठूट अफ मैजिक चानल में आप सबका हार दिख स्वाधत करता हूँ हमेशा की तरह आज भी मैं एक नया जादु लेकर के आया हूँ सबसे पहले जादु आपको दिखाऊंगा उसके बाद उसका रहे से आपको बताऊंगा तो चलिए दोस्तों जादु की तरफ चलता है तो चलता है कर दो कर दो कर दो कर दो आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो मेरा चानल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और पास में बन लाइकन को भी दबा दीजिएगा तीन अप्शन्स आएंगे जिसमें और को सेलेक्ट कर दीजिएगा ताकि आगे मैं अपलोड करने वाला तमाम वीडियो सके नोटिफिकेशन्स समय समय पर और सबसे पहले आपको मिलता रहे अब इस जादू का रहसी की और चलता है दोस्तों इसके लिए आपको चाहिए ऐसा स्प्रिंग फ्लावर्स जो की एक जगह पर कंप्रस हो जाता है और इसको खोलने से एक एक फूल इस तरह से बन जाता है यह स्प्रिंग फ्लावर्स बनाने का एक वीडियो मैं अलग डालूँगा नहीं तो आप किसी मैजिक कंबनी से इसको खरीद भी सकते हैं तो ऐसे पांच स्प्रिंग फ्लावर को ले लीजिए एक खटा लेकर के इसे एक क्लिप में लगा कर रख दीजिए और एक पांच दूसरा एक पांच लेना है इसको लेकर के दूसरा क्लिप में डगा देना है और ऐसे ही 10 flower का एक bundle लेना है ये hat के अंदर ऐसे दो clip जो है इसके अंदर सिलाई किया हुआ है उसके एक clip में 10 flower का एक bundle लगा देना है दूसरे clip में 10 flower का एक bundle लगा कर रख देना है और ऐसे एक handkerchief चाहिए अभी प्रोग्राम शुरूर करने से पहले इस में से पांच वाले में से एक ले लीजिए और इस तरह इस तरह बाये हाथ में ऐसे पामिंग कर दीजिए दूसरा वाला जो पांच फ्लावर लगाया है उसको लेकर के दायने हाथ में उसी तरह से पामिंग कर दीजिए और इसको पामिंग करते हुए यह जो कर्चिफ को लेकर के आना है और इस तरह से दिखा देना है इस उल्टा करके दिखा देना है इस तरफ भी उल्टा करके दिखा देना है और इसको लेकर के बाया हाथ में इसे डाल देना है जूही इसको बाए हाथ में डाल देते हो एक फ्लवर को दोड़ा सा उपर इसे खिसका कर रख देना है और दायने हाथ से इसको पकड़ करके ये करचिव को हटा देना है ये फुला जाएगा इसको बुछ से नीचे फैंक देता है यहां से एक फ्लावर को ऊपर करके रख देना है इसा और दूसरा हट से उसको लेकर के यह कर्चिफ को हटा देना है यह कारवाई आपको करते जाना है इसको फेंगना एक फ्लावर ऊपर करना यहां से पकड़ना तब तट दूसरा एक फ्लावर उपर करकर रखना यहां से पकड़ना इस तरह से निकलते जाना है अभी यह हैट को लेना है इसे इसके अंदर से एक बंदल को खींज करके बाहर निगाल देना है निगालते ही एक फ्लावर को इस तरह से उपर करके खिला देना है और उसके बाद इसको बाहर निगालना इसके अंदर से बंदल लेना एक फूल को ओपन करना और इसे निगालना अब इसको नीचे इसे डाल दीजिए अगला फूल कहीं से निगाल दीजिए यहां से निगाल दीजिए अब इसको रूटा कर दीजिए इसे और दूसरे एक बंदल आओ रहा है उसको भी उसी सहीं तरीके से निगालिए पूरा बंदल को बार ले लीजिए इसे और एक फ्लावर को लेकर के खिला दीजिए और इसको इसके अंतर से निगाल दीजिए इसके अंतर डाल दाना है अगला फूल डाल दाना है अगला कर्णाओ बंदल रहा है दाना है